नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है राजस्थान और श्रीगंगानगर हनुमानगढ़ जिले की बड़ी खबरें। राजस्थान में एकमात्र पर्वतीय पर्यटक स्थल माउंट आबू मंगलवार को 4 डिग्री सेल्सियस न्यूनतम तापमान के साथ सबसे ठंडा स्थान रहा। मौसम विभाग के अनुसार श्रीगंगानगर में न्यूनतम तापमान 11.9 डिग्री सेल्सियस, जैसलमेर में 13, बीकानेर में 13.2, चूरू में 13.5, पाली में 14, बाड़मेर में 15.8 डिग्री सेल्सियस और अन्य स्थानों पर 16.1 डिग्री सेल्सियस से लेकर 19.8 डिग्री सेल्सियस के बीच दर्ज किया गया। विभाग ने आगामी 24 घंटों के दौरान राज्य में मौसम शुष्क रहने और आगामी दो से तीन दिनों में रात के तापमान में गिरावट होने का अनुमान जताया है। उदयपुर की स्पेशल टास्क फोर्स और अंब माता पुलिस ने संयुक्त कार्यवाही करते हुए मंगलवार को छह लाख रुपए के नकली नोट बरामद किए। उदयपुर पुलिस ने ये कार्यवाही शहर के अंबा माता थाना इलाके में सज्जन नगर रोड पर हिंद परांठा सेंटर पर की। इस पूरी कार्यवाही में उदयपुर पुलिस द्वारा दो आरोपियों को गिरफ्तार भी किया गया है। जयपुर शहर के करधनी इलाके में दादी का फाटक के पास पांच दिन पहले देर रात को नेशनल हाईवे से चालक को बंधक बनाकर एक करोड़ रुपए कीमत की सरकारी शराब से भरा हुआ ट्रक लूट कर भागने वाले एक गैंगस्टर नरेश यादव सहित चार बदमाशों को पुलिस ने मंगलवार को गिरफ्तार कर लिया। ये सभी लुटेरे जयपुर ग्रामीण जिले के प्रागपुरा कस्बे के रहने वाले हैं। आरोपियों के कब्जे से लूटे गए शराब की नौ सौ अट्ठावन पेटियां और बोलेरो गाड़ी व अवैध हथियार बरामद किए गए हैं। झुंझुनू जिले के मुकुंदगढ़ थाना इलाके में हुए दर्दनाक सड़क हादसे में एक दूल्हे समेत दो युवकों की मौत हो गई। हादसे के शिकार हुए युवकों में से एक की तीन दिन बाद 21 नवंबर को शादी होनी थी। हादसे के बाद युवकों के घर में कोहराम मच गया। शादी की खुशियां मातम में बदल गई। हादसा कार और बाइक में भिड़ंत होने से हुआ था। Forum of private schools of Rajasthan के बैनर तले निजी स्कूल के संचालक और शिक्षकों का धरना आठवें दिन भी लगातार जारी रहा। आज प्रदेश के विभिन्न जिलों से निजी स्कूल संचालक भी धरने में शामिल हुए और सरकार को दो दिन का अल्टीमेटम देते हुए कहा कि यदि सरकार ने दो दिन में उनकी मांगों पर सकारात्मक कार्यवाही नहीं की तो वो पूरे प्रदेश में चक्का जाम करेंगे और आंदोलन को और तेज करेंगे। राजस्थान के बेरोजगारों की नौकरी की खुशियां इस बार निर्वाचन विभाग की आचार संहिता में उलझ गई है। राज्य सरकार ने इकतीस हजार तृतीय श्रेणी शिक्षकों की भर्ती के लिए माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के जरिए विज्ञप्ति जारी करने की पूरी तैयारी कर ली थी, लेकिन जिला परिषद व पंचायत समिति सदस्यों के अलावा नगर निकायों की आचार संहिता की वजह से रीट की विज्ञप्ति अनलॉक नहीं हो सकी। रीट की विज्ञप्ति का प्रदेश के 10 लाख से अधिक बेरोजगारों को इंतजार है। शिक्षा राज्य मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा ने भी पिछले दिनों ट्वीट कर कहा कि निर्वाचन विभाग की हरी झंडी मिलते ही विज्ञप्ति जारी कर दी जाएगी।
सांसद दीया कुमारी ने वर्षा और ओलावृष्टि से प्रभावित किसानों को मुआवजा देने और गिरदावरी कराने की मांग को लेकर मुख्यमंत्री को पत्र लिखा। दीया कुमारी ने 15 नवंबर को हुई वर्षा एवं ओलावृष्टि से हुए नुकसान का आंकलन करा मुआवजा दिलवाए जाने की मांग करते हुए कहा कि कोरोना काल में किसानों के हालात पहले से ही दयनीय हैं और ऊपर से प्राकृतिक आपदा ने रही सही कसर पूरी कर दी है। भाजपा के प्रदेशाध्यक्ष सतीश पुनिया ने सत्तारूढ़ कांग्रेस पर कटाक्ष करते हुए मंगलवार को कहा कि अंदरूनी लड़ाई से जूझ रही इस पार्टी को अब कोई संजीवनी नहीं मिलने वाली है। पुनिया का यह बयान कांग्रेस नेता कपिल सिब्बल की टिप्पणी व उस पर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की नसीहत को लेकर आया है। गहलोत ने सोमवार को कहा था कि सिब्बल को पार्टी के अंदरूनी मुद्दों को मीडिया में लाने की कोई जरूरत नहीं थी। इसे लेकर पुनिया ने आज कहा कि देश के विभिन्न चुनावों में कांग्रेस की बुरी हार के बाद राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का ये बयान साबित करता है कि पार्टी में अंदरूनी झगड़ा चल रहा है और वो हार के बाद हताशा के दौर से गुजर रही है। और अब खबरें श्रीगंगानगर हनुमानगढ़ जिले की। श्रीगंगानगर जिला मुख्यालय पर कोतवाली पुलिस द्वारा गिरफ्तार आरोपी को कोरोना पॉजिटिव होने पर जन सेवा अस्पताल में भर्ती करवाया गया था। मौका मिलने पर मुलजिम वहां से फरार हो गया। सदर पुलिस ने आरोपी के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाया है। पुलिस के अनुसार कोतवाली पुलिस थाने के कांस्टेबल सुभाष चंद्र ने रिपोर्ट दी कि मुलजिम परमिंदर सिंह को कोरोना पॉजिटिव होने पर जन सेवा अस्पताल में भर्ती करवाया गया था। आरोपी रात को खिड़की तोड़कर फरार हो गया। श्रीगंगानगर जिले के सादुल शहर पुलिस थाना क्षेत्र के गांव खाड़ सजवार में एक नाबालिका को पकड़कर शराब के ठेके में ले जाने का मामला सामने आया है। लड़की के परिजनों ने शराब ठेके में पहुंचकर युवक को पीट पीट कर अधमरा कर दिया। पुलिस ने नाबालिका की रिपोर्ट पर आरोपी राकेश गुरिया और महेंद्र सिंह के खिलाफ छेड़छाड़ करने और उठाकर शराब ठेके में ले जाने के आरोप में मुकदमा दर्ज किया है। इधर पुलिस ने बताया कि लड़के के परिजनों ने ठेके में पहुंचकर राकेश गुरिया को बुरी तरह से पीट दिया। युवक अभी भी बयान देने की स्थिति में नहीं है। उसके बयान लेकर मामला दर्ज किया जाएगा। श्रीगंगानगर जिला मुख्यालय पर मिनी मायापुरी में स्थित एक दुकान का ताला तोड़कर अज्ञात व्यक्ति मोबाइल और नकदी चोरी करके ले गया। दुकानदार सुबह दुकान पर पहुंचा तो चोरी का पता चला। पुरानी आबादी पुलिस ने दुकानदार राजकुमार चावला की रिपोर्ट पर उसकी दुकान से दो मोबाइल फोन, पैंतीस हजार रुपए की नकदी और जरूरी कागजात चोरी करने के आरोप में अज्ञात लोगों पर मुकदमा दर्ज किया है। श्रीगंगानगर जिले के सूरतगढ़ कस्बे में अज्ञात युवक एक महिला के गले में पहनी आर्टिफिशियल ज्वेलरी और नाक से सोने का कोका लूट कर फरार हो गया। सिटी पुलिस ने पीड़िता की रिपोर्ट पर मुकदमा दर्ज किया है। पुलिस के अनुसार पीड़िता रानी देवी ने रिपोर्ट दी है कि अज्ञात युवक झपटा मारकर गले से चैन और नाक से कोका लूट कर ले गए। चैन नकली थी, कोका सोने का था।
हनुमानगढ़ जिले के भादरा पुलिस थाना क्षेत्र के गांव जाटान में स्थित एक घर से लाखों रुपयों की नकदी और सोने चांदी के जेवरात चोरी हो गए। पुलिस ने गृह स्वामी हेतराम कुम्हार की रिपोर्ट पर गांव रसलाना के फारूक व पूजा के खिलाफ घर से साढ़े सात लाख रुपए की नकदी और सोना चांदी चोरी करने के आरोप में मुकदमा दर्ज किया है। हनुमानगढ़ जिले के नोहर कस्बे में बिना डॉक्टर की डिग्री के ही एक व्यक्ति निजी अस्पताल का संचालन कर रहा है। चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग के बीएमओ ने ये मामला पकड़ा है। बीएमओ प्रदीप कुमार की रिपोर्ट पर नोहर पुलिस ने फर्जी डॉक्टर कृष्ण कुमार के खिलाफ लोगों के साथ धोखा करने और बिना डिग्री इलाज करने के आरोप में मुकदमा दर्ज किया है। Netaji Subhash National Institute of Sports Patiala से diploma course in sports coaching पूरा कर लौटे जिला जूडो संघ हनुमानगढ़ के जूडो खिलाड़ी राजेश सिहा का जूडो सेंटर पर अभिनंदन किया गया। इस अवसर पर जूडो कोच विनीत बिश्नोई ने बताया कि अब तक हनुमानगढ़ से चार जूडो खिलाड़ियों का चयन diploma course in sports coaching में हुआ है। भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू की जयंती बाल दिवस के रूप में मनाई गई। इसको लेकर जिले में कई आयोजन हुए। कलेक्ट्रेट परिसर में आयोजित कार्यक्रम में collector Zakir Hussain, ADM Ashok Asija, PRO Suresh Bishnoi सहित अन्य ने पूर्व प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के चित्र पर पुष्प अर्पित करके उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की। हनुमानगढ़ में कोरोना महामारी के चलते इस वर्ष छठ महोत्सव न मनाने का निर्णय लिया गया है। इसी के चलते उपखंड अधिकारी कपिल यादव ने मंगलवार को पूर्वांचल समाज के प्रतिनिधियों की बैठक ली। बैठक में उपखंड अधिकारी कपिल यादव ने राज्य सरकार के निर्देश के अनुसार नहर में पूजा सामग्री नहीं बहाने और कोरोना महामारी के तहत सोशल डिस्टेंसिंग की पालना करने के लिए चर्चा की। इसमें तय हुआ कि लोगों को इस वर्ष घरों में ही छठ की पूजा करने के लिए प्रेरित किया जाएगा। छठ पर्व में कुछ दिन शेष हैं। वहीं हनुमानगढ़ नगर परिषद सभापति गणेश राज बंसल ने पूर्वांचल वासियों की मांग पर सुरेशिया की आईएचडीसी कॉलोनी में करीब 150 फीट की नहर खुदवाकर पूर्वांचल वासियों को सौगात दी है। मंगलवार को राजस्थान पूर्वांचल युवा समिति व पूर्वांचल समाज के लोगों ने पूजा घाट की साफ सफाई की। अखिल भारतीय नायक विकास महापरिषद के राष्ट्रीय अध्यक्ष भंवरलाल नायक ने राष्ट्रीय महासचिव एवं प्रभारी राजस्थान प्रमोद नायक की अनुशंसा पर हनुमानगढ़ के नारायण राम नायक को राजस्थान में प्रदेश अध्यक्ष नियुक्त किया है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।